करते हैं। सो, देखिए हमारे पास सबसे पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि मॉरिशस ने अपना इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट किया 12 मार्च 2021 को। ये ध्यान रखिएगा कौन सी डेट को सेलिब्रेट किया है ये भी पूछ सकते हैं। इन्होंने इस बार अपना कौन सा इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट किया है ये पूछा है। सो ऑप्शंस में है 53, 61, 99, 25। सो हमारा आंसर क्या हो जाएगा बताइए? बिल्कुल 53 is the correct answer. ठीक है, लास्ट में आप लोगों को मैंने रिविजन भी रखा हुआ है कि जो हम लोग पढ़ते हैं ना लास्ट में एक बार उसको रिवाइज कर लेंगे ताकि बिल्कुल पक्के से याद हो जाए आप लोगों को। ठीक है, तो कंप्लीट वीडियो देखिएगा। तो फिफ्टी थर्ड बार जो है वो इन्होंने अपना इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट किया इस बार। और अगर हम बात करें कि मॉरिशस को इंडिपेंडेंस मिली कब थी, कौन से ईयर में इनको इंडिपेंडेंस मिली थी, सो 1968 में। ठीक है, दिन तो रहेगा 12 मार्च ही और ईयर जो है वो था 1968। उस ईयर में इनको ब्रिटेन से इंडिपेंडेंस मिल गई थी। मॉरिशस की अगर हम बात करें तो ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में है और इसकी लोकेशन आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ओशियन में घिरा हुआ है, छोटा सा एक आइलैंड आप लोग बोल सकते हैं, इंडियन ओशियन के बीच में है। और इसकी कैपिटल है पोर्ट लुइस। यहाँ पे करेंसी चलती है मॉरिशियन रूपी। और प्राइम मिनिस्टर का नेम क्या है यहाँ के, प्रविंद कुमार जुगनौत यहाँ के जो है वो प्राइम मिनिस्टर हैं। ठीक है, क्लियर हो गया फर्स्ट वाला क्वेश्चन। बढ़े हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए फिर बढ़ते हैं हम लोग अपने अगले क्वेश्चन पे। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है Denmark signed an agreement. Denmark ने एग्रीमेंट साइन किया कौन सी स्टेट के साथ? एग्रीमेंट किया है तो किस चीज़ को लेकर किया है? बिल्कुल centre of excellence for dairy, मतलब जो डेयरी होता है ना, दूध वगैरह के जो प्रोडक्ट्स यहाँ पर आप लोग यूज़ करते हो या फिर आप लोगों को मिलते हैं वहाँ पे, उसकी उत्कृष्टता के लिए, मतलब उसकी और भी एक्सीलेंसी हम लोग कर सके, उसके लिए डेनमार्क ने कौन सी स्टेट के साथ एग्रीमेंट किया? तो ऑप्शंस में देखो बिहार है, मध्य प्रदेश है, त्रिपुरा है और राजस्थान है। सो, यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बताइएगा, अपना आंसर जरूर चूज करें। बिल्कुल आंसर क्या हो जाएगा, Rajasthan is the correct answer. ठीक है, राजस्थान के साथ ये जो एग्रीमेंट है वो डेनमार्क ने किया है। अब देखो इस एग्रीमेंट के कुछ ना कुछ मेन पर्पज होंगे करने के, क्यों किया गया है। सो, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है कि हम लोग बेटर फैसिलिटीज़ को प्रोवाइड कर सके, जो केटल्स होते हैं उनके लिए बेटर फैसिलिटीज़ यहाँ पर दे सके। इसके अलावा जो डेयरी है वहाँ पे साइंस एंड टेक्नोलॉजी का अच्छे तरीके से यूज़ कर सके, उसके लिए डेनमार्क के जो विशेषज्ञ हैं, जो वहाँ के एक्सपर्टीज़ हैं, उनकी हेल्प ली जाएगी यहाँ पर। ऑल्सो यहाँ पर जो वाटर कंजर्वेशन है और उसका प्योरिफिकेशन है वहाँ पर भी टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाएगा और उसी के, उसी टेक्नोलॉजी के लिए डेनमार्क के साथ राजस्थान ने क्या किया, एग्रीमेंट किया। ठीक है, समझ में आ गया क्वेश्चन।
सो, Rajasthan की बात कर लेते हैं। सो, राजस्थान भारत का सेकंड ऐसा स्टेट है जो सबसे ज़्यादा दूध का उत्पादन करता है। सो देखो ये सेकंड स्टेट है, तो जल्दी से होमवर्क में ही आपको ये क्वेश्चन दे रही हूँ मैं, जो भी क्वेश्चन मैं पूछूँगी उसके साथ इसे ऐड करके बताइएगा कि पहला स्टेट कौन सा है भाई, ये पता सभी को है तो बताइएगा ज़रूर कि पहला स्टेट कौन सा है जो सबसे ज़्यादा दूध का उत्पादन करता है, ठीक है। तो अब हम लोग यहाँ पर थोड़ा बहुत डेनमार्क और राजस्थान के बारे में जान लेते हैं। देखो अगर हम इन दोनों की बात करें तो यहाँ पर डेनमार्क की कैपिटल क्या है? कोपेनहेगन। यहाँ पे करेंसी चलती है डेनिश क्रॉन और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर का नेम है मेटे फ्रेडरिक्सन। राजस्थान की बात कर लेते हैं, so capital is Jaipur, CM is Ashok Gehlot, governor name is Kalraj Mishra और Ranthambore national park, Sariska national park, दोनों ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, आप लोगों से राजस्थान से पूछ सकते हैं, ठीक है। बिल्कुल क्लियर हो गया क्वेश्चन। चलिए तो मूव करते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। When was the e-application Shramik Kalyan portal launched by Indian Railways? So Indian Railways ने जो ये ई एप्लीकेशन पोर्टल है, मतलब किसके लिए था ये? श्रमिकों के लिए पोर्टल खोला गया था। इसकी शुरुआत कब की थी? तो डायरेक्ट मैंने आप लोगों के लिए आंसर लिखा हुआ है यहाँ पर, फर्स्ट अक्टूबर 2018 को इसकी शुरुआत की गई थी। अब ये पोर्टल क्यों बनाया गया था? इसका मेन काम था जो रेलवे में वर्कर्स काम करते हैं, जो श्रमिक काम करते हैं, उनके वेलफेयर के लिए, उनके कल्याण के लिए, ठीक है, उनको कोई प्रॉब्लम ना हो और किस तरीके से हम उनको एक तरीके से उनकी प्रोग्रेस कर सकते हैं और एक तरीके से उनको मोटिवेशन दे सकते हैं, ठीक है, उनकी इकोनॉमिक कंडीशन सही कर सकते हैं, उसके लिए इस पोर्टल की शुरुआत करी गई थी फर्स्ट अक्टूबर 2018 को। तो रेलवे वालों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बन सकता है, ठीक है। इस पोर्टल में देखो बहुत सारी चीज़ें होंगी, जैसे कि वर्कर्स को कितना मिनिमम वेजेस मिल सकता है, भाई जो भी वो काम करते हैं उनकी कितनी न्यूनतम मजदूरी उन्हें मिल सकती है, इसके बारे में यहाँ पर होगा पोर्टल पे। और कितना, जैसे मान लीजिए कोई ठेकेदार उनको कोई काम दे रहा है, ठीक है, तो वो उनको कितना पे करेगा, ये सारी चीज़ें भी इस पोर्टल में लिखी होगी पूरे तरीके से। तो इसके अनुसार ही सारी चीज़ें चलेंगी। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, जो वर्कर्स हैं उनकी कंडीशंस भी क्या कर सकते हैं, ग्रो कर सकते हैं, ठीक है। और रेलवे की बात हो गई है तो रेलवे मिनिस्टर कौन है? बिल्कुल पीयूष गोयल हमारे कौन है? रेलवे मिनिस्टर हैं, ठीक है। क्लियर हो गया क्वेश्चन। चलिए तो बढ़ते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, हेरात फेस्टिवल, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। हेरात महोत्सव अभी रिसेंटली कहाँ पे सेलिब्रेट किया गया? ऑप्शंस में देखिए क्या है, सिक्किम, जम्मू कश्मीर, तमिलनाडु, गुजरात। बताइएगा कौन सा ऑप्शन सही होगा? बिल्कुल अगर आपने जम्मू कश्मीर लगाया है ना तो बिल्कुल सही लगाया है, ठीक है। तो जम्मू कश्मीर में ही ये फेस्टिवल जो है वो सेलिब्रेट किया गया। अब ये क्या है फेस्टिवल, देखो सबसे पहले ध्यान रखिएगा ये जो फेस्टिवल है ना ये शिवरात्रि के ओकेज़न पर सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। और जो वहाँ के कश्मीरी पंडित्स हैं उनका ये बिगेस्ट फेस्टिवल होता है। सो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा आपके लोगों के लिए, ठीक है।
रिसेंटली जम्मू कश्मीर के अगर हम और न्यूज़ की बात करें तो मैंने आपको बताया था कि वहाँ पे सुपर 75 स्कॉलरशिप स्कीम शुरू करी गई। किसके लिए? जो मेधावी लड़कियाँ हैं उनको, उनके लिए यहाँ पर इस स्कीम को इंटरनेशनल वुमेंस डे के अवसर पर शुरू किया गया था। ठीक है, तो एक्स्ट्रा न्यूज़ में मैं आप लोगों के लिए जो भी बताती हूँ तो आप लोगों को अच्छे से ध्यान रखनी है वो सारी चीज़ें। ठीक है, इसके अलावा अगर हम और बात करें सो यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर हेल्थ स्कीम भी लॉन्च करी गई थी, जिसके तहत क्या किया जाएगा, जो फैमिलीज़ हैं उनको पाँच लाख रुपए का इंश्योरेंस कवर दिया जाएगा। ठीक है, ये भी जम्मू कश्मीर में ही शुरू हुई, तो आप लोग इसको भी ध्यान रखिएगा। और यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? मनोज सिन्हा। बिल्कुल ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। ओके, चलिए हम लोग क्या करते हैं, बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है very important question, vote one D campaign is being conducted in which state under the SVEEP programme. ये भी ध्यान रखिएगा कि किस प्रोग्राम के तहत इस कैंपेन को शुरू किया जा रहा है और ये शुरू किसके द्वारा किया जा रहा है? Election commission of India. So कौन से स्टेट में, भैया स्टेट पूछा है, जल्दी से आंसर लगाना, कौन सा स्टेट रहेगा? So the answer is, answer is Kerala. बिल्कुल, तो केरला में इस कैंपेन को जो है वो शुरू किया जाएगा। अब इस कैंपेन में है क्या, इसके बारे में जान लेते हैं। सो देखो, इस कैंपेन का मेन पर्पज़ ये है कि जो वोटिंग्स होती हैं उनको प्रमोट किया जा सके। और अगर केरला से भी थोड़ा सा डिटेल वाइज पूछा जाए तो केरला में कोल्लम डिस्ट्रिक्ट पड़ता है। कौन सा डिस्ट्रिक्ट? कोल्लम डिस्ट्रिक्ट पड़ता है, वहाँ पे इस कैंपेन को शुरू किया गया था। ठीक है, इसमें क्या किया जाएगा, इस कैंपेन के तहत लोगों को वोट करने के लिए प्रमोट किया जाएगा, मतलब मतदान को और भी ज़्यादा बढ़ावा देने के लिए कि जाइए आप वोट करिए, उसके लिए बहुत सारे मतलब इंटरेस्टिंग तरीके से इस चीज़ को शुरू किया जा रहा है। और ये जो मैंने आप लोगों से स्वीप प्रोग्राम बताया था जिसके तहत इसे शुरू किया था, इस स्वीप प्रोग्राम को 2099 में, सॉरी 2099 में बाय द इलेक्शन कमीशन के द्वारा शुरू किया गया था। और इसकी फुल फॉर्म ध्यान रखिएगा, पूछ सकते हैं, systematic voters education and electoral participation. तो बेसिकली ये भी क्यों शुरू किया गया था, ये भी भाई मतदान को बढ़ावा देने के लिए शुरू किया गया था, लोगों को वोट करने के लिए प्रमोट किया जाता है कि जाइए आप वोट करिए, ताकि हम अपने जो कंट्री है उसको और भी ज़्यादा क्या कर सके, प्रोग्रेसिव कर सके। ठीक है, और इसके लिए ही लोगों को यहाँ पर क्या किया जा रहा है, उनको एक तरीके से मोटिवेशन दी जा रही है। ठीक है, सो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हम लोग देख लेते हैं इलेक्शन कमीशन से क्या-क्या हम लोगों से पूछ सकते हैं। सबसे पहली बात तो हमारे पहले इलेक्शन कमिश्नर कौन थे, तो वो थे सुकुमार सेन, ध्यान रखिएगा इंपॉर्टेंट है। और प्रेजेंट टाइम पे कौन है, तो प्रेजेंट टाइम पे है सुनील अरोड़ा जी।
इलेक्शन कमीशन को मेंशन कौन से आर्टिकल में किया गया? सो आर्टिकल 324 से लेकर 329 भाग कौन सा? 15। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रही हूँ। पार्ट नंबर 15 आर्टिकल क्या बोला मैंने, 324 से 329, इसमें इलेक्शन कमीशन के बारे में लिखा हुआ है। और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मतलब इलेक्शन कमीशन का गठन कब हुआ था, इसको शुरू कब किया गया था? सो 25 जनवरी 1950 को इसको शुरू किया गया था। इसलिए हर साल जो इलेक्शन कमीशन डे मनाया जाता है ना, वो 25 जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है। ये सारी न्यूज़ अच्छे से ध्यान रहेंगी ना, बिल्कुल इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको कवर करवाती हूँ Current Affairs के साथ साथ, तो वीडियो को बिल्कुल स्किप ना करा करें, ठीक है। और बहुत ज़्यादा इस वीडियो को शेयर किया करें ताकि और भी स्टूडेंट्स यहाँ से बेनिफिट ले सकें, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, where did the golden card campaign being under the Ayushman Bharat scheme, मतलब इस कैंपेन को, गोल्ड कार्ड कैंपेन को शुरू किया गया और इस कैंपेन को under the Ayushman Bharat scheme के तहत शुरू किया गया कौन सी स्टेट में? सो ऑप्शंस में है न्यू दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार या फिर महाराष्ट्र। सो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल उत्तर प्रदेश यहाँ पर आंसर है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में इस गोल्डन कार्ड कैंपेन को क्या किया गया है, शुरू किया गया है। अब इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, देखो गोल्डन कार्ड्स बनाए जाते हैं लोगों के लिए, ठीक है, आ, मतलब हेल्थ से रिलेटेड जो कार्ड्स बनते हैं उनको यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग उसे बना सकें, ठीक है। जो प्रोग्रेस चल रही है ना इसको और भी ज़्यादा स्पीड अप कर सके और लोग उसका बेनिफिट ले सकें ज़्यादा से ज़्यादा। इसके लिए ही इस कैंपेन को, जिसका नाम रखा गया है गोल्डन कार्ड कैंपेन, इसको यूपी में शुरू किया गया, ठीक है। यूपी में और देखो क्या क्या शुरू हुआ था इससे पहले यूपी में, ध्यान रखिएगा जो पंजीकृत होते हैं मतलब जो रजिस्टर्ड होते हैं लेकिन उनको मान्यता नहीं मिलती, ठीक है। ऐसे बहुत सारे राजनीतिक दल कहाँ पे मिले हैं, यूपी में मिले हैं। और लॉकडाउन में जो केस है ना उनको वापस लेने वाला रिकॉर्ड भी उत्तर प्रदेश ने बना लिया, ठीक है। ये भी आप लोग ध्यान रखिएगा। सो ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं जो मैं आप लोगों को यहाँ पे कवर कराती हूँ। यूपी सभी जानते हैं कि पॉपुलेशन वाइज सबसे नंबर वन पे है यूपी, और यहाँ की कैपिटल लखनऊ। ध्यान रखिएगा सीएम है योगी आदित्यनाथ, गवर्नर कौन है यहाँ की, बेबी रानी मौर्य यहाँ की गवर्नर है, सॉरी <laughs> आनंदीबेन पटेल यहाँ की गवर्नर है, ओके, जो कि मध्य प्रदेश का एडिशनल चार्ज भी संभाल रही हैं। और एक और चीज़, दुधवा नेशनल पार्क यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है, Dudhwa national park. Next question देखिए क्या है, in which of the following states Prakash Javadekar formed a three member team to control forest fire incidents. देखो जो जंगलों में बहुत ज़्यादा आपने देखा होगा ना आग लग जाती है, उन्हीं चीज़ों पे, उन्हीं चीज़ों पे नियंत्रण करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए यहाँ पर क्या बनाई जा रही है, टीम बनाई जा रही है तीन मेंबर की। और इस टीम को बना कौन रहे हैं, प्रकाश जावड़ेकर जी बना रही हैं। अब ये कौन से स्टेट में इसको किया जा रहा है ये पूछा है, तो आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी से सोचें, असम, मेघालय, नागालैंड या फिर उड़ीसा। सो, यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा वो होगा option number D, Orissa is the correct answer, ठीक है। ध्यान रखिएगा उड़ीसा में इस मेंबर टीम को बनाया जाएगा। अब इसके बाद अगर हम बात करें, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये थोड़ी सी मैंने पिक्चर्स ऐड करी हैं आप लोगों के लिए। So environment forest and climate change minister हैं प्रकाश जावड़ेकर जी, उन्होंने उड़ीसा में इस टीम को बनाया है ताकि क्या कर सके हम जो जंगलों में आग लगती है ना उस पर कंट्रोल ला सके। और इसके अलावा इस टीम में जो एक्सपर्ट रखे जाएंगे वो क्या काम करेंगे, वो ऑल्सो स्टेट गवर्नमेंट की हेल्प करेंगे कि किस तरीके से हम जो फॉरेस्ट में आग लग जाती है उन पर ओवरकम कर सकते हैं, उनको कम कर सकते हैं और किस तरीके से हम लोग उसको सेटल कर सकते हैं, ठीक है। इन सब के हेल्प भी करेगी ये टीम। तो कौन से स्टेट हो जाएगी यहाँ पर? उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल है भुवनेश्वर, सीएम है नवीन पटनायक, गवर्नर कौन है यहाँ के? गणेशी लाल, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बिल्कुल, सो देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, वर्ल्ड किडनी डे कब सेलिब्रेट होता है? सो 11 मार्च। लेकिन इसे रटना मत, क्यों मत रटना? क्योंकि ये हर साल 11 मार्च को नहीं होता, ध्यान रखिएगा ये सेकेंड सेट थर्सडे ऑफ मार्च को सेलिब्रेट होता है, ठीक है। तो इस बार का सेकेंड थर्सडे कब पड़ा? 11 तारीख को, तो 11 मार्च को 2021 में सेलिब्रेट हुआ। थीम इंपॉर्टेंट हो सकती है, थीम तो यही रहेगी पूरे साल, ठीक है, बट अगले साल चेंज हो जाएगी। Living well with kidney disease, तो लोगों को जो किडनी से डिसीजेज हो जाती हैं या गुर्दे हैं उनके बारे में लोगों को अवेयर किया जाता है। Because देखिए किडनी क्या काम करती है, किडनी फिल्ट्रेशन का काम करती है, जो हमारी बॉडी में वेस्ट होता है उनको क्या करती है, फिल्टर करने का काम करती है, ठीक है। तो इसके लिए ही यहाँ पर ये दिन जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है, राइट, ध्यान रखेंगे। तो चलिए आज मैंने आप लोगों के लिए पिछले इंपॉर्टेंट डेज भी रखे हुए हैं, तो थोड़ा बहुत हम लोग क्या करेंगे यहाँ से रिवाइज कर लेंगे। सबसे पहले देखो फर्स्ट मार्च को कौन सा डे सेलिब्रेट किया था, जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे। इसकी थीम क्या रखी थी, एंड इनइक्वालिटीज। उसके बाद थर्ड मार्च को सेलिब्रेट हुआ था वर्ल्ड हियरिंग डे, इसकी थीम थी hearing care for all, screen rehabilitate communicate, ये हमारी इस बार इसकी थीम थी। उसके बाद थर्ड मार्च को ही world wild life day celebrate किया था, इसकी थीम थी forest and livelihood, sustaining people and planet. Fourth March को नेशनल सेफ्टी डे था, उसकी थीम क्या रखी थी, रोड सेफ्टी। और एट्थ ऑफ मार्च को इंटरनेशनल वुमेन्स डे था, इसकी थीम क्या थी, women in leadership, achieving an equal future in a COVID nineteen world, ठीक है। तो यहाँ से आप लोग रिविजन भी कर सकते हैं ताकि आप लोग पिछली चीज़ें ना भूलें, ठीक है। आगे तो बढ़ रही हैं बट पिछली चीज़ें नहीं भूलनी। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, रिसेंटली कौन से बैंक ने wear and pay contactless device को लॉन्च किया है? सो आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी से सोच के रखेंगे अपना आंसर, ठीक है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा, जल्दी बताएंगे आंसर। देखिए Axis bank is the correct answer, बिल्कुल यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, एक्सिस बैंक। अब इसमें क्या होगा, देखो एक्सिस बैंक ने कुछ ऐसे पहनने के जैसे बैंड होते हैं वॉच टाइप का, कुछ ऐसी चीज़ें लॉन्च करी हैं जिनसे आप पेमेंट कर सकते हैं। तो बिल्कुल आपके डेबिट कार्ड की तरह ये रहे काम करेंगे। आप देख सकते हैं इस तरीके से बैंड वगैरह चीज़ें हैं, आप जब भी आपको पेमेंट करती हैं, आप पेमेंट करनी है तो आप उसके सामने अपनी बैंड को लेके जाएंगे और तुरंत आपकी पेमेंट हो जाएगी। सो एक तरीके से कॉन्टैक्टलेस पेमेंट करने के लिए इसको बनाया गया है। इसकी लिमिट रखी गई है पाँच हज़ार रुपये। तो पाँच हज़ार रुपये तक के लिए आपको कोई पिन वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बट अगर आप पाँच हज़ार से ऊपर का कोई भी पेमेंट करते हैं तो बस आपको पिन फिर आपको डालना पड़ेगा। और अगर हम एक्सिस बैंक की बात कर लेते हैं तो इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसकी एमडी और सीईओ कौन है? अमिताभ चौधरी। ठीक है, ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट न्यूज़ रहेगी। अगला क्वेश्चन है, who inaugurated the eleventh Hockey India sub junior national women's championship. इस चैंपियनशिप की शुरुआत किसने करी, इसको उद्घाटित किसने किया? सो आप लोगों का आंसर क्या हो जाएगा? हेमंत सोरेन। बिल्कुल ध्यान रखेंगे, हेमंत सोरेन कौन है, जल्दी से याद करें, फटाफट आपको याद आना चाहिए। बिल्कुल हेमंत सोरेन है चीफ मिनिस्टर ऑफ कहाँ के? झारखंड के। बिल्कुल, तो यहाँ पे उन्होंने इस चैंपियनशिप को लॉन्च, लॉन्च मतलब इनॉग्रेट किया। ये चैंपियनशिप 18 मार्च तक चलेगी, आपसे कोई नहीं पूछेगा। इसमें 22 टीम्स रहेंगी, ये आप लोगों से कोई नहीं पूछेगा। लेकिन ध्यान रखिएगा इसका जो पहला मैच होगा ना, वो ध्यान रखेंगे झारखंड और गुजरात के बीच में होगा इसका फर्स्ट मैच। ठीक है, क्या पता आप लोगों से ये पूछ लिया जाए। तो क्वेश्चंस तो सारे खत्म हो गए हैं, आप थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं, देख लेते हैं आप लोगों को कितनी चीज़ें याद है या मुझे कितनी याद है। चलिए दोनों का यहाँ पे टेस्ट हो जाएगा, आपका भी और मेरा भी साथ में। तो शुरू करें। मैंने यहाँ पे आंसर्स नहीं लिखे, आंसर हम लोग खुद ही अपना बोल के करेंगे, क्योंकि फिर ऐसे तो फिर क्या फ़ायदा रिवीजन करने का। ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन क्या था? देखो डेनमार्क ने एग्रीमेंट किया था कौन से स्टेट के साथ? डेयरी के लिए। जल्दी से याद करो। बिल्कुल Rajasthan is the correct answer. अगर बताया राजस्थान तो सही, एक नंबर मिल गया आप लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेरात फेस्टिवल रिसेंटली कहाँ सेलिब्रेट हुआ? जल्दी से सोचिए, आंसर आना चाहिए, फटाफट से अपने दिमाग में रखें। बिल्कुल जम्मू कश्मीर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है, वोट वांडी कैंपेन को कौन से स्टेट में कंडक्ट किया गया? जल्दी से सोचो ये कहाँ पे था। वोट्स को प्रमोट करने के लिए लोग जाएं वोट करने के लिए केरला में। बिल्कुल केरला के कोल्लम डिस्ट्रिक्ट में इसको शुरू किया गया था। कोई बात नहीं, कोल्लम डिस्ट्रिक्ट याद नहीं, बट केरला तो याद रहेगा ना। अगला देखो क्या है, where did the golden card campaign launched, मतलब इसको कहाँ शुरू किया गया इस कैंपेन को? सो, कौन से स्टेट में शुरू किया गया? बिल्कुल आंसर क्या हो जाएगा? UP. UP is the correct answer. ठीक है, वर्ल्ड किडनी डे कब सेलिब्रेट हुआ? तो इस बार तो 11 मार्च को सेलिब्रेट हुआ, लेकिन हर साल ये आ, मार्च के सेकेंड जो थर्सडे आता है उसको सेलिब्रेट होता है। नेक्स्ट है, wear and pay contactless device कौन से बैंक ने लॉन्च करी? जल्दी से रिवाइज करो, बैंक का नाम क्या था? बिल्कुल एक्सिस बैंक। और लास्ट था इलेवेंथ हॉकी जो ये वुमेन चैंपियनशिप है, इसकी इनॉग्रेशन किसने करी? हेमंत सोरेन जी ने, जो कि झारखंड के चीफ मिनिस्टर हैं। तो ये थे आज के हमारे सारे क्वेश्चंस। अब now the time is होमवर्क क्वेश्चन यार, होमवर्क क्वेश्चन तो लेके जाओ, ऐसे कैसे काम चलेगा। सो, सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया, मीनाक्षी वर्मा बनी थी एक दिन के होम मिनिस्टर, अब बताइएगा कि कौन सी स्टेट की बनी थी। अगला है सैटेलाइट मैन ऑफ इंडिया के नाम से किनको जाना जाता है, ठीक है, ये आप लोग बताएंगे। तो चलिए फिर यहाँ पर इस वीडियो को स्टॉप करते हैं, ख़त्म करते हैं। बताइएगा वीडियो कैसे लगी, मज़ा आया नहीं आया, या फिर आपकी कोई भी देखो आप मुझे सजेशन दे सकते हैं किसी भी चीज़ को लेके, किसी टॉपिक को लेके। सो कोशिश करूँगी मैं इम्प्रूवमेंट लेके आने के लिए आपके लिए, ठीक है। बट आप लोग यहाँ पे डेली रहें और पढ़ते रहें। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video, bye bye.